आ रही गने चला रहा हूँ।
और यहाँ पे मैंने अभी अभी एक स्क्वाड से लड़ाई की, अब एक और पूरी स्क्वाड आ चुकी है। और यार
The cold nights just don't feel the
तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक ब्रांड न्यू हद से ज़्यादा। जी हाँ हद से ज़्यादा इंटेंस और गलत सीन से भरा पड़ा PUBG the mobile game play में। तो यार देखो, इसमें मतलब मुझे कहीं से भी कद्दू भी नहीं लग रहा था कि भाई मैं बच के निकलूँगा, इतनी ऐसी बुरी जगहों पे फंसता हूँ मैं। लेकिन यार कुछ ना कुछ जुगाड़ भिड़ा ही लेंगे। फ़िलहाल पोचंकी आ रखे हैं और यहाँ पे दबा के बंदे आए हैं।
नहीं बढ़िया।
अब यार मुझे गनों से डर लगता है, ठीक है, एम टू फोर नाइन डोरोजा डर लगता है बहुत, लेकिन यार जब बंदा निहत्ता हो और उस पर पेन या फिर ये काटने कटाने की चीज हो ना भाई, तब अलग लेवल की फटती है बिल्कुल। और पोचंकी में बंदे निहत्ते और नंगे ठिल्ले हैं, जो कि कोई भी नई बात नहीं है, है ना, क्योंकि पोचंकी में यार घर बहुत होते हैं लेकिन लूट यार बहुत ही कम होती है, इसलिए कई बंदे भैया बगैर गन क्या बगैर कपड़े के ठिल जाते हैं। सोचो क्या ही बुरी हालत होती होगी। खैर यहाँ पे एक आध बंदों की मैं पेटी बना चुका हूँ और बाकी बंदे भी दबा के रस कर रहे हैं अपने पे।
बगल से पेल रहा है बगल वाली पूरी पेल रहा है।
और मेरे ख्याल से ना पोचंकी एक मेरे ख्याल से एक अकेली ऐसी जगह है जहाँ पे आप घरों पे भी सेफ नहीं हो, क्योंकि भैया बंदे छत पे चढ़े होते, दीवार पे चढ़े होते, पता नहीं क्या क्या करते हैं और घर के अंदर भी दबा के गोलियाँ पड़ती हैं। खैर इन दोनों को पेल दिया भाई, एक बंदा तो कतई क्रॉसबो लेके आया था यार, बच गया यहाँ पे।
ठीक है?
अब एक बंदे को मैं दूर ऊजी से निपटा तो देता हूं, ठीक है, नॉक कर दिया है भाई को, तो यार भग के जाना पड़ेगा, क्योंकि भाई गोली इतनी सारी चल रही है, बंदे इतने ज्यादा आए हैं कि किल कब चोरी हो जाए किसी को पता नहीं चलेगा।
बहुत थे ऊपर कपड़े।
और ये सफेद कपड़े वाला बंदा भैया आ ही गया था, ठीक है भाई, ऊपर जाने ही वाले थे मेरी किल चोरी करने के लिए। भाई बहुत ही अच्छा हुआ मैं भगते हुए आया इधर, नहीं तो यार ये भी किल चोरी हो जाती और ये सफेद कपड़े वाला बंदा भी गायब हो जाता, गलत ही सीन हो जाते। खैर यहाँ पे लेट के मैं हीलिंग वीलिंग पेलता हूँ, क्योंकि यार देखो इन घरों में खड़े रहने में भी डर लगता है, ठीक है, बंदे छत छुत में चढ़े होंगे भैया, कोने से आके गोली पेल देंगे और पेटी भी बना देंगे। तो वहां पे लूटने लाटने के बाद मैं नीचे की तरफ आता हूँ और आगे से मुझे फुट स्टेप आ रहे बंदे कतई ठिब्बी भी लेके बैठे हैं, ये जो टूटी दीवार है ना इसी के पीछे बैठे बंदे, और एक बगल से भी भग के आता है।
ऊपर तो नहीं है अपने घर।
अब एक बंदे को तो मैंने भगते हुए पकड़ लिया, लेकिन भैया फुट स्टेप अभी भी आ रहे हैं दबा के। तो करना क्या है, मैं देखता हूँ भाई एक नेट पड़ा है मेरे पे। उससे पहले थोड़ी ऊजी की गोलियाँ बर्बाद कर दी, फिर मैं उठाता हूँ नेट और दे पटक के अंधा फेंक देता हूँ, जिसे कुछ भी नहीं होता।
अंदर भाग गया। ऊपर है।
और हमारे ये भाई नेट से डर के भगते हैं या मैं आ रहा हूँ बोल के भगते हैं, मुझे नहीं पता, लेकिन भाई दोनों बंदे ठिल जाते हैं तो सीन सेट है सब कुछ। मतलब मेरे ख्याल से यार नेट ने कुछ भी नहीं किया, ये बोलना गलत होगा, क्योंकि भाई एकेएम की बस दो ढाई गोली मारी मैंने और बंदे की सीधा पेटी बन गई। मतलब नेट ने कम से कम डैमेज तो दिया, नहीं तो यार मेरे नेट पे इतना भरोसा भी नहीं है मुझे कि भाई डैमेज भी होगा, लेकिन इस बार डैमेज दिया है तो यार किस्मत सही है, लेकिन ज्यादा देर तक नहीं, क्योंकि भाई फंसने वाले हैं बहुत ही जल्द, गंदा फंसेंगे और गंदा ठिलते ठिलते बचेंगे आगे जाके। तो देखो एक बंदे को पकड़ा, बंदा नॉक हुआ है, तो इसका टीममेट भी यहीं कहीं होगा। और ये चीज मैं अपनी जिंदगी में कभी नहीं समझ पाऊंगा कि यार भगना क्यों है। ठीक है भाई, अगर आपको भगना ही है तो पोचंकी क्यों आना है भाई? सबको पता है यार पोचंकी जाओगे, ऐसी महंगी जगहों पे जाओगे तो धड़ पेड़ गोलियां चलेंगी, पेटी बनने का खतरा कतई ज्यादा होता है, है ना। लेकिन बंदों को फिर भी पोचंकी आके भगना होता है यार, क्यों, ये बात मैं नहीं समझ पाता। और देखो तुम्हारा भाई अभी यहाँ पे इसलिए लेटा पड़ा है क्योंकि यार पड़ोस में ही शादी थी, तो चेक करने गया था भाई कहीं खाना तो शुरू नहीं हो गया। तो भाई अभी टाइम था तो मैं वापस आता हूं और तैयार हो जाऊं, क्योंकि अब जहां जा रहे हैं ना वहां पे बहुत ही बुरा वाला फंसने वाले हैं, और उसके बाद दोबारा से जहां जाएंगे वहां पे भी बुरा वाला फंसेंगे। अब यहां पहले मुझे सिर्फ एक बंदा होता है, लेकिन मुझे क्या पता यहां पे गलत सीन होने वाले हैं। और यहाँ पे मेरी आंखों के सामने, मेरे मुंह के सामने से भाई एक बंदा मेरी किल लेके चला जाता है, बहुत दुख होता है। अब किल तो चोरी हुई हुई, लेकिन उसके बाद एक बंदा साइड से भी गोली पेल रहा है। ठीक है, इस बंदे ने कब फ्लैंक मारा ये, या फिर वहीं पे बैठा पड़ा था यार, हमें कद्दू भी नहीं पता। मुझे इतना पता है कि ये बंदे फैले पड़े हैं, तो अगर यहाँ पे मैं चौड़ा होता हूँ ना, अगर मैं घर पे चौड़ा होके खेलने की कोशिश करता हूँ, कहीं खिड़कियों से पीक पाक करूंगा तो यार कहीं से भी गोली पड़ सकती है और मुझे डेड पैड नॉक कर दिया जाएगा।
और यार ये बात मैं नहीं समझ पाता हूँ कि क्यों रोजोक में इतने सारे बंदे क्यों आते हैं। देखो एक स्क्वाड मेरे सामने ठिल चुकी है ना, जिसकी चोरी हुई किल, एक बंदे एक स्क्वाड के बंदे आगे बैठे हैं, ठीक है, एक राइट पे बैठा है, अब वो कौन सी स्क्वाड का है यार वो उसे ही पता होगा। और इतना ही नहीं है, यहाँ पे अभी दो तीन स्क्वाड और आएँगी, तो हाँ दबा के गलत सीन होने वाले भैया, कतई धैड़ पैड़ रस होता है। और भाई गने उन पे इतनी महँगी पूछो मत, मतलब न जाने कितने ड्रॉप उनने लूटे होंगे कि ऐसी खतरनाक गने होती है उनपे। तो खैर यहाँ पे पीछे से भी गोली चलने लगती है, तो मैं देखने जाता हूँ कि भाई सीन क्या चल रहा है। और जैसे मैं देखने जाता हूँ यार पता चलता है बंदा भी मुझे ही देख रहा होता है, ठीक है। मैं एक हेडशॉट पेलता हूँ, भाई का जहर स्प्रे आने लगता है। मैं बोलता हूँ भाई अंदर भग लो, क्योंकि कितने बंदे वहां पे हमें कद्दू भी नहीं पता, और बाहर नॉक हुआ ना तो पेटी बनते टाइम बिल्कुल भी नहीं लगेगा। तो देखो एक स्क्वाड ठिल चुकी है, सामने घर पे बंदे हैं और पहाड़ी पे, हाँ रोजोक की पहाड़ी पे भी बंदे आ चुके हैं जो कि हमें पेल रहे हैं। मतलब यहाँ पे जितनी भी टीमें होंगी ना सारी की सारी हमें पेलने की कोशिश करेंगी। पता नहीं क्यों ऐसी मैंने क्या गड़बड़ की थी मुझे नहीं पता, लेकिन भाई हर कोई हमें पेलने की कोशिश करेगा। और यार गाड़ी बाहर है हमारी, तो यार इसके टायर की भी ऐसी तैसी कर दी जाती है, तो वो अलग गलत सीन है।
ये बीएसएस कहाँ से पहाड़ रहा है?
अब देखो मैंने बोला यार यहाँ पे हम फंस जाएंगे, ठीक है, तो मैं बोलता हूँ क्यों ना पीछे वाले घरों पे रस कर दिया जाए। मैं बाहर जाता हूँ और न जाने कौन सी स्क्वाड का बंदा है ये, भाई यहाँ पे इतनी टीम है कि भाई मेरे से गिना नहीं जा रहा। मतलब एक तो मैं ऐसे ही कमजोर है, उसके ऊपर से बंदे और टीम भर भर के आ रही है। तो देखो इस टाइम पे मैं गिनना भी छोड़ देता हूँ, मैं बोलता हूँ भैया हमसे तो ना हो पाएगा। और इतने में ही एक गाड़ी भी रस कर देती है अपने पे।
रुकिए।
अब देखो गाड़ी में कितने बंदे भर के आए मुझे कद्दू भी नहीं पता। मैं सोचता हूँ कोई नहीं यार, आए होंगे चार बंदे, पेल देंगे, होल्ड करके खेलते हैं। लेकिन उतने में ही पीछे जो घर पे बंदे होते हैं ना, वो लोग भी इसी टाइम अपने पे रस करते हैं। और अब या तो ये बंदे सेम टीम के हैं, या तो यार ये ठान के आए कि भाई मेरी पेटी बनानी है।
ये आ गया आ गया आ गया।
तो आखिरकार हमारे भाई ओपन से चौड़ में रस करते हैं। और यार इसी मौके का इंतजार था, तो उसकी पेटी बन गई है। अब बाकी बंदों की बारी।
अरे आ गया वो।
अब देखो यहाँ पे अपने पे चार बंदों ने रस किया, चलता है, ठीक है, ये सब होता रहता है, लेकिन भाई कोई दूर से एम फोर पटका रहा है, मुझे नहीं पता क्यों, लेकिन हाँ यार एक बंदा इस छत पे भी बाकी है अभी। तो यहाँ पे मुझे लगता है कि भाई चलो ठीक है, चार बंदे और पेल दिए, पंद्रह किल हो गए, यहाँ पे दो तीन स्क्वाड से लड़ चुके हैं, तो भाई अब थोड़ी शांति होगी। और मैं गलत होता हूँ क्योंकि जो एम फोर चला रहे होते हैं ना वो पहाड़ी वाले बंदे हैं। अब ये कार लेके बंदे कौन सी टीम के कहाँ से आए यार, ये तो हमें कद्दू भी नहीं पता। मुझे इतना पता है कि भाई पहाड़ी पे बंदे जो थे वो अभी भी वहीं पे हैं, और यार उन पे जो ही गने होती हैं, मतलब अगर उनको मैं घुसने दूंगा अंदर तो पेटी सौ प्रतिशत बनेगी। खैर वो आगे होने ही वाला है सब सीन।
अबे बाप।
और अगर आपको ऐसा लगा ना कि आपने दो ए डब्ल्यू एम चलने की आवाज सुनी, तो हाँ आपने सही सुना, उन बंदों पे दो ए डब्ल्यू एम है। तो यहाँ पे मैंने सोचा था कि भैया अरे क्या यार ए डब्ल्यू एम ठीक है, धड़ पेड़ पीक करेंगे वापस कवर में आएंगे, ठीक है। और यहाँ पे मुझे होश आ जाता है कि नहीं यार ऐसा नहीं होता, पीक करने पे ठिलते भी हैं कभी-कभी और रस हो जाता है अपने पे।
ऊपर नहीं आ पाएंगे वो, इतनी टेंशन है नहीं। मौली मोली फेंक दी मैंने।
तो यहाँ पे एक बार फिर से मुझे ऐसा लगता है कि भैया अब तो एक्सियन खत्म हो गया, आखिरकार बंदे ठिल गए। लेकिन मैं दोबारा गलत होता हूं क्योंकि आगे से कोई एम फोर नहीं ए के एम पटका रहा है, ठीक है। तो मैं बोलता हूं भाई अब मेरे से नहीं रुका जाएगा, मुझे चाहिए लूट। और भाई जब मैं इनकी पेटी खोलता हूं ना, दो ग्रोजा दो ए डब्ल्यू एम, मतलब भाई हलवा बना रखा है, ठीक है। ऐसी, ऐसे पड़ी है इन पे गने जैसे यूएमपी होती है ना भाई, हर दूसरे बंदे पे यूएमपी मिल जाती है, वैसे इन लोगों पे ग्रोजा और ए डब्ल्यू एम पड़ी होती है। तो करना क्या था, मैं और मेरा टीममेट दोनों धड़ पैर उठा लेते हैं। और हाँ अब ग्रोजा मिल गई है तो थोड़ा अच्छा टैप लग रहा है। और यार कितनी स्क्वाड हम पे रस कर चुकी है मुझे नहीं पता, इतना पता है कि भाई अभी भी जिंदा है और जो आगे बंदा है मेरे ख्याल से वो वही है जो पहले वीएसएस पटका रहा था। तो बदला लेने का टाइम आ चुका है अब।
वाली बॉल थी मेरे से
और हमारे ये भाई मुझे नहीं पता क्या ही सोच के रस करते हैं। मतलब देखो इन भाई ने एक बंदे को पेला था तो शायद भाई को लगता है कि भाई सब ठिल गए, लेकिन हम होते हैं ढीठ, मतलब यार इतनी फाइट ली है तो लूटना तो पड़ेगा ही। तो हम यही रुके होते भाई, भगते हुए आते हैं और अब भगते हुए लो भी जाएंगे वापस। तो यहाँ पे मैं गाड़ी गुड़ी देखता हूँ ना, टायर बिल्कुल नंगे कर दिए होते हैं, लेकिन गाड़ी की कमी नहीं होती तो कोई भी एक उठा देता हूँ मैं और आगे जाऊंगा और दोबारा से, जी हाँ दोबारा से फंस जाएंगे बिल्कुल ही। और वहां पे तो हद से ज्यादा ही गलत सीन होते हैं, लेकिन ग्रोजा यार तो संभाल लेंगे। और हाँ भाई लोग, अगर आपको नहीं पता तो तुम्हारा भाई अभी रिहो टीवी पे पोको का गिव अवे कर रहा है, तो यार फॉलो करना मत भूलना। वहाँ पे डेली लाइव स्ट्रीम होती है, साथ में खेलते हैं और पोको का गिव अवे चल रहा है वहाँ पे, और यूसी का गिव अवे भी चलता रहता है, तो यार फॉलो करना मत भूलना, लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी बिल्कुल टॉप में। और उसी के साथ मैं दोबारा यहाँ पे आ गया हूँ जहाँ पे हम दोबारा से फंसने वाले हैं बिल्कुल।
कूद गया।
अब यहाँ पे ना मुझे एक चीज का बहुत डर होता है, वो है पेटी बनने का। ठीक है, नहीं मेरी पेटी बनने का मुझे कद्दू भी चिंता नहीं है, मुझे चिंता है उस बंदे की जिसे मैंने ओपन में नॉक किया है। क्योंकि देखो अगर मैं उसकी पेटी बनाने जाऊंगा तो उसके टीममेट घर से मारेंगे, और अगर मैं नहीं जाऊंगा तो यार उसकी पेटी वो बंदे बना देंगे, वो दूसरी स्क्वाड बना देगी जो दूर से डीपी पटकारी होती है।
एक किल के चक्कर में। फिर मैं घुसता हूँ, ठीक है? कूद गया, कूद गया, कूद गया। मैं ऊपर वाले पे जा रहा हूँ। भाई यहाँ, ओए भाई यहाँ कैंपिंग कर रहा है ये। पेल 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 इसे ऊपर पे ही है।
और यार यहाँ पे मुझे बहुत दिल पे दुख रहा होता है, क्योंकि देखो मेरी दो किल चोरी हो गई है, उस बाहर वाले बंदे की किल चोरी हो गई और ये जो फट्टे में बैठा था बाहर, मुझे नहीं पता क्यों उसकी भी किल चोरी हो गई।
आ रही गने चला रहा हूँ।
और यहाँ पे मैंने अभी-अभी एक स्क्वाड से लड़ाई की, अब एक और पूरी स्क्वाड आ चुकी है। और यार मानो या ना मानो यहाँ पे बहुत ज्यादा बुरी तरह फंस चुके हैं और बंदों पे गने भी महंगी हैं कतई। तो एक बंदा आता है मेरे टीममेट को फिर से नॉक कर देता है। ठीक है, अब देखो पहले एक ही आया, अब टेंशन मत लो क्योंकि तीन बंदे एक साथ आते हैं और तीनों पे बढ़िया बढ़िया गने होती है भैया, किसी पे एम के चौदह भी है तो गलत सीन हो सकते हैं यहाँ पे।
एम की सोचो लास्ट राउंड है लास्ट राउंड इनका। ऑल राइट कर दिया।
तो हाँ ऑल डेड कर दिया होता है कतई ग्रोजा। ठीक है, अगर यहाँ पे ग्रोजा नहीं होती ना, मैं लिख के दे सकता हूं मेरे बचने का कोई चांस ही नहीं था, बिल्कुल जीरो। ठीक है, बचने की कोई गुंजाइश नहीं भैया, ग्रोजा थी इसलिए बचाऊं मैं। यहाँ पे कोई भी और गन होती ना, देखो एम के चौदह भी होती तो वो रिलोड पे फंस जाती और फिर से गलत सीन होते।
और यहाँ पे देखो इस कमरे पे मैं तीन बंदे पेलता हूँ तो यार मुझे भी पता था वो चौथा बंदा भी प्री फायर देते हुए आएगा। और यार मैं रिसक रुसक लेना नहीं चाहता था, मैंने बोला भाई इसे बाहर जाके पेलेंगे, है ना। वो सोच रहा होगा कि भाई हम फिर से कैंपिंग करके बैठेंगे, लेकिन मैं धड़ पेड़ बाहर जाता हूँ, सर पे गोलियां पेलता हूँ, खैर जहां पे भी लगती है और बंदा ठेल ही जाता है आखिरकार।
सही ट्रिक करी थी यार, यहाँ कोने में अटक गया। हाँ यहीं पे इसके पीछे है तो।
Enemies ahead!
हाँ।
और हाँ, कई बार नेट करने की वजह से आपकी पेटियां भी बन जाती हैं, ठीक है। अब वो तो अकेला बंदा था उस, इसलिए उसकी सीधा पेटी बन गई, लेकिन अगर वो अकेला नहीं होता ना, अगर वो नॉक होता तो जहां तक मुझे लग रहा है उसकी पेटी उसका नेट ही बना देता। खैर जो भी हो, इस बंदे को भी पेल दिया भाई। सबको थर्ड पार्टी करना है यहाँ पे, ठीक है। इस मैच में मैं मेरे ख्याल से पाँच छः बंदे, पाँच छः टीम हम पे थर्ड पार्टी करने की कोशिश करते हैं और यार मुझे नहीं पता क्यों, लेकिन हम लोग अभी भी जिंदा हैं। तो हाँ भाई लोग यार, अगर आपने अभी तक लाइक के बटन को पेल के नीला टैप नहीं कर दिया तो यार यही टाइम है, यही मौका है। जैसे मैंने इन पूरे चार बंदों को पेला नगरोजा से, आप लाइक के बटन को पेल दो, कतई नीला टैप कर दो उसे, है ना। और यहाँ पे देखो लूट लाट करने के बाद अपन गाड़ी में बैठते हैं, क्योंकि भैया जाना है जोन, एक ही बंदा बाकी है। तो पहले मुझे लगता है यार कि सांप बना होगा, है ना, क्योंकि जितने भी मैच मैंने खेला है उनमें से नब्बे प्रतिशत टाइम भैया बंदे सांप बने पड़े रहते हैं। लेकिन हमारे भाई कुछ खास होते हैं भाई, इस बंदे पे ना जज्बा होता है खेलने का, मतलब ऐसा नहीं कि भाई आखिरी बंदा बचाओ तो सांप बन जाऊंगा, नहीं भाई, भाई टीपीपी लेके खेलते हैं, जो कि एक बहुत ही बढ़िया बात है। लेकिन देखो अगर आपने एक चीज देखी होगी कि भाई मैंने ए डब्ल्यू एम उठाई है और उसका तमीज से अभी तक इस्तेमाल नहीं किया है, तो हाँ टेंशन मत लो, आखिरी किल ए डब्ल्यू एम से ही निकालेंगे। तो आखिरी बंदा उस पेड़ के पीछे ठीपी भी लेके बैठा होता है, हमें दिख जाता है और मैं निकालता हूं ए डब्ल्यू एम।
नहीं है भाई। हम्म।
और बंदे में खेलने का तो जज्बा था ही था, लेकिन भाई पे एम टू फोर भी थी, शायद से एम टू फोर की आवाज थी वो, मतलब वो भी चलाता है गोली, मैं भी चलाता हूँ। भैया हमारी सीधा सर पे लगती है और भाई की सीधा पेटी बन जाती है और उसी के साथ चिकन चुकन हो जाता है। बढ़िया यार, मतलब अच्छा लगता है भाई जब बंदा खड़े होके खेले ना चौड़ में, मतलब भाई ने पीक पाक किया, गोली गोली चलाई, एम टू फोर से पेलने की कोशिश की, जो कि हजार गुना बढ़िया है सांप बनना, और फिर ऐसे ठिलना जैसे भैया आप फुटपाथ पे लेटे हो, वो बहुत बुरा होता है। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। अगर आप यहाँ पे नए हो तो सब्सक्राइब करो, क्योंकि ऐसे इंटर्न्स और गलत सीन यार होते रहते हैं। और यार अगर आपने अभी तक लाइक के बटन को नीला टैप नहीं किया तो यार जाते जाते पेल के चल जाना लाइक के बटन को, हम्म, मुक्का मुक्का मार दो कतई, बस स्क्रीन मत तोड़ना। तो कल मिलते हैं भाई लोग यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने।